छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट TGB MEDIA के द्वारा एक अभिनव प्रस्तुति। जन सरोकारों से जुड़े मसले पर सदैव अपनी भूमिका का निर्वहन करते हुए TGB MEDIA ने एक कदम आगे बढ़ाया है रचनात्मकता की ओर, जिसके तहत छत्तीसगढ़ की विधाओं को एक मंच पर लाना और उन्हें प्रोत्साहित करना। इस कड़ी में बड़े हर्ष और खुशी का विषय रहा कि हमारे छत्तीसगढ़ के प्रमुख व्यक्तित्वों ने भी इसमें अपना सहयोग दिया और योगदान दिए। जज के रूप में उभरते सुपरस्टार राज साहू जी उपस्थित रहे। उन्होंने बड़े सुंदर ढंग से मूल्यांकन ही नहीं किया, अपितु प्रतिभागियों का प्रोत्साहन भी किए। तो आइए और बहुत कुछ बानगी वो क्या महसूस किए आयोजन के लिए और इस आयोजन को लेकर उनकी क्या भावना है, आगे सहयोग की क्या संकल्पना रहेगी, उनके मुख से उनकी अभिव्यक्ति सुनते हैं।
सबसे पहली जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। TGB MEDIA के जतेक भी दर्शक मन ला जोहार छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ द गॉट टैलेंट जोन आज कार्यक्रम यहाँ पर जोन रखे गे रहिस हवय, एमा छत्तीसगढ़ के अलग-अलग जिला के लइका मन हर आकर के यहाँ पर अपन ऑडिशन दे हवय। और ये ऑडिशन में उम्र के कोई ऐसी सीमा नहीं है कि पाँच साल के बच्चा से लेकर के अस्सी साल तक के हमारे बीच एक अभी आ, माता राम आकर के अभी हमला ऑडिशन दिस हवय अपन संगीत के माध्यम से, गायन के माध्यम से। तो ये बहुत अच्छा पहल है कि आने वाला समय पूरा छत्तीसगढ़ राज्य के गांव-गांव और गली-गली में ये जो हमारे जो टैलेंट छुपे हुए हैं ओला पूरा छत्तीसगढ़ ही नहीं पूरा हिंदुस्तान देखी। तो ये जो आप मन के जो पहल है एकर लिए आप मन बहुत बहुत बधाई के पात्र हो। और आने वाला समय में पूरा छत्तीसगढ़ राज्य में जो है हमारे जो उभरते जो कलाकार है छोटे छोटे जबन गांव में छुपे हैं ओमन अपना बहुत दुआएं दी और हमरो आशीर्वाद दुआ है कि ऐसा कार्यक्रम कराए बर आप मन बहुत सारा बधाई, बहुत सारा प्यार है।
छत्तीसगढ़िया और छत्तीसगढ़ ला समर्पित व्यक्तित्व आप सुने हो, कतका सुंदर ढंग से और प्रोत्साहन भी देखे हो। ये कड़ी यही नहीं थमते, ये आयोजन के महत्वपूर्ण तरह तरह के बानगी ये रही से कि इसने विधा मन, इसने व्यक्तित्व मन आज हमारे आयोजन में सहयोग दे हैं, भागीदारी निभाए हैं और प्रोत्साहित करे। वही कड़ी में हमारे समक्ष उपस्थित थे अतिथि के रूप में मनोज खरे जी। आज जिन्हें कोई परिचय के मोहताज नहीं है, फिल्म क्षेत्र में भी वो कदम रखे हैं तो छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़िया के विधा ला प्रोत्साहन बर ही आगे कार्य करत हैं। अभी उखर पिक्चर आने वाला है कका जिंदा है और जोगी जी के ऊपर भी एक बायोग्राफी की तैयारी उखर चलत है। हमार शुभकामना है, साथ ही साथ आभार है कि आज आयोजन में अतिथि के रूप में उपस्थित होकर प्रतिभागी में आशीर्वाद दी और बहुत कुछ घोषणा भी करीन है कि उखर प्रोत्साहन बर। आओ उखर अभिव्यक्ति उखर बानगी सुनन हमन।
जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ सब मन ला। आज टीजीबी के द्वारा और बहुत अच्छा प्रयास करे हैं, एक प्लेटफॉर्म छत्तीसगढ़ के प्र-, प्रतिष्ठित लोगों के लिए बनाए हैं उन्होंने, प्रतिभा जो निखार के सामने आए और प्रतिभा की खोज इनकी जारी है, शुरुआत आज से इनकी हो चुकी है और इतना अच्छा प्लेटफॉर्म इनका चालू हो रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ ये प्लेटफॉर्म इनका आगे सक्सेसफुल और जो लोग बड़े मुंबई के प्लेटफॉर्म पे नहीं जो पहुँच पाते हैं, इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपना कैरियर को संवारेंगे वो। और सभी जितने गायक हो गए, अपने आर्टिस्ट लोग हो गए, जो कलाकार लोग हैं, सब लोग इसको एक बार ज़रूर इस, इस कार्यक्रम में शामिल हों। और मैं अपेक्षा करता हूं अमित भाई से कि अच्छे लोगों को खोज खोज के और छत्तीसगढ़ का नाम रोशन करें और ऊपर तक पहुंचाएं। और मेरी इसके लिए मैं भी अपने तरफ से पूरा भरसक कोशिश कर रहा हूँ। मेरे भी ये है कि मैं एक फिल्म प्रोड्यूसर हूँ, मेरी फिल्म बन रही है कका जिंदा है और लगभग बन चुकी है। और इसके अलावा भी एक दो फिल्म और है मेरी, दाजी जोगी है और एक फिल्म को और है भाई। और इसी तरीके से मैं जो यहाँ से कलाकार अच्छे मुझे लगेंगे, जो लग रहे हैं प्रतिभा चुन कर आएंगी, उनको मैं अपनी फिल्मों में भी चांस दूंगा। मैं ये मैं अमित जी से वो किया हुआ हूँ, आगे भी मेरे को उनको पूरा समर्थन मिलते रहेगा करके। जय जोहार।
बहुत बहुत धन्यवाद। आप मन के प्रोत्साहन आशीर्वाद सदैव मिलते रहे और जो कदम बढ़ाए TGB MEDIA है रचनात्मकता के क्षेत्र में एक मंच में विधा मन लाना, तो निरंतर प्रयास जारी रही। आइए छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट का एक रचनात्मक आयोजन बड़े सुंदर ढंग से संपन्न हुआ, जिसमें प्रतिभागियों ने स्वाभाविक और सुंदर प्रस्तुति दी। जजों के रूप में उपस्थित रहे राज साहू, उभरते सुपरस्टार, कुलकर्णी मैडम जी, प्रख्यात नृत्यांगना एवं कविता शर्मा जी, समाज सेविका एवं शिक्षिका। इनका द्वारा जो मूल्यांकन किया गया, प्रतिभागियों को प्रोत्साहित ही नहीं किए, वरन एक नई सीख, एक नई पहल की ओर आगे बढ़ने के संकेत भी दिए। बड़े सुंदर ढंग से जज के माध्यम से इनका मार्गदर्शन मिला प्रतिभागियों को। TGB MEDIA आभार व्यक्त करती है। साथ ही साथ उनकी अभिव्यक्ति क्या रही, उनकी महसूसियत क्या रही आयोजन को लेके, आइए इस कड़ी में कविता शर्मा जी से सुने उनकी बानगी, उनका क्या कथन है छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट के आयोजन के संबंध में।
बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं TGB MEDIA को बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी कि एक ऐसा आयोजन जो बच्चों की प्रतिभा को, बच्चे नहीं, इसमें तो उम्र का कोई बंधन ही नहीं था, छोटे से लेके युवा और बुजुर्ग तक इसमें पार्टिसिपेट कर सकते थे और वही चीज़ हमको आज जो है ऑडिशन में देखने को मिला। बहुत ही अच्छा लगा कि आर्यन जो था सबसे छोटा बच्चा था और हमारी दीदी जो आई थी, जिनको आप देखेंगे ज़रूर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा TGB MEDIA को, जो आपके बीच ही लेके आया है कि छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट। और ये टैलेंट से भरपूर है हमारा जो है छत्तीसगढ़ के प्रत्येक बच्चे, नर नारी, या आ, जो कहें कि ये जो है आ, किसी समय या किसी आ, उसके बंधन के मोहताज नहीं थे। कॉन्फिडेंस लेवल भरपूर देखने को मिला और हमको इतना मज़ा आया कि ये जो है हमारे लाइफ टाइम के लिए ये जो है आ, रहेगा हमारे मस्तिष्क में। और हम चाहेंगे कि ऐसा ही प्रोग्राम जो आप लोग लाए हैं, TGB MEDIA जो लाया है हम सभी के लिए, छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट, वो आ, भारत ही नहीं आगे भी बढ़े और बढ़ेगा, ऐसा आज का जो है ऑडिशन देख के लगा। आ, बच्चों की प्रतिभा, जो यूथ थे उनका लगन, कथक डांस, और हमारे बीच जो है हमारी कुलकर्णी मैम और राज सर आ, के साथ आ, मीडिया टीम जो है टीजीबी को बहुत आभार, बहुत धन्यवाद। और ये जो है जो बाथरूम सिंगर होते हैं और मन में एक जिज्ञासा रहती है कि हम जो है ये क्या कर सकते हैं, तो जितने भी आप सभी देख रहे हैं उनके लिए एक विशेष अवसर है। इस अवसर का लाभ उठाएं और जुड़े TGB MEDIA से और अपने हुनर, अपनी क्वालिटी को आगे दिखाएं छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट में। और छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया ऐसा तो कहते हैं और है ही है, हमको गर्व है हमको अपनी छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया में। तो इस टैलेंट का जो इस हुनर का है उसको लाभ उठाएं और छत्तीसगढ़िया गॉट टैलेंट में जो TGB MEDIA के जितने मीडिया डायरेक्टर अमित भाई हैं, आप हमारे मुकेश भाई और साथ ही हाँ गिरधर गोपाल सर, और ये देख रहे हैं महान हस्ती जो आ, सभी का आशीर्वाद जो है TGB MEDIA को मिल ही चुका है और मिलता ही रहेगा। इतना अच्छा और इतना शुभ अवसर को यदि आप आ, इसका लाभ नहीं उठा पाते हैं तो मैं तो कहती हूँ लाभ नहीं उठा पाएंगे, नहीं लाभ आपको उठाना ही है। तो गेट सेट गो रेडी हो जाइए और तुरंत जो है अगला जो है ऑडिशन होना है बिलासपुर या भाटापारा में। तो जितने भी प्रतिभागी हैं उनको अग्रिम बधाई, शुभकामना और सतत आगे बढ़िए, तरक्की करिए और हमारे छत्तीसगढ़ का तरक्की करवाते रहिए। शुभकामना TGB MEDIA को और आभार देती हूँ जजमेंट के लिए मुझे आपने चुना। तो पुनः धन्यवाद TGB media, chhattisgarhia got talent. धन्यवाद अमित भाई, मुकेश भाई और गिरधर गोपाल भाई जी के साथ पूरे सहपाठी को धन्यवाद।
हम सब ने देखा कि प्रतिभागियों ने कितने सुंदर प्रस्तुति दी और मनमोहक प्रस्तुति दी। तालियों की गड़गड़ाहट से हाल निरंतर गूंजता रहा। लेकिन हम आप सभी एक तो दर्शक थे, केवल प्रशंसा ही कर पा रहे थे, परिभाषित नहीं कर पा रहे थे। परिभाषित हमारे जजों ने किए और उन प्रतिभागियों को एक पहल भी दिए, एक सीख भी दिए। उसी कड़ी में प्रख्यात नृत्यांगना सोनिया कुलकर्णी जी, सोनल कुलकर्णी जी, जो कि नृत्य की विधा में ख्याति अर्जित ही नहीं की हैं, उनके समीक्षा से और उनके नृत्यों को देख के प्रस्तुतिकरण को देख के उनकी जो समीक्षा रही, ये महसूस हुआ उसके साहित्य से भी गहरे उससे जुड़े हुए हैं। तो आइए इस आयोजन को लेकर कुलकर्णी जी का क्या अभिव्यक्ति रही, क्या कथन रही, उनकी क्या महसूसियत है, उनकी अभिव्यक्ति सुनते हैं।
जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। सबसे पहले मैं टीजी TGB MEDIA के टीम, पूरी टीम को धन्यवाद देना चाहूँगी कि मुझे इस आयोजन के लिए, जजमेंट के लिए यहाँ पर मुझे आमंत्रित किया। और आप सभी से मेरा ये अनुरोध है कि ये TGB MEDIA चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करें और इनका पूरा प्रोत्साहन करें। अ, मैं यहाँ आई हूँ और मैं एकता डांस क्लास में यहाँ पर इनका आयोजन रखा गया है जो कि कंकाली तालाब में स्थित है। यहाँ पर मैंने बच्चों के परफॉर्मेंस देखे, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अ, छोटे बच्चों से लेके मिडिल एज से लेके ओल्ड एज तक के पार्टिसिपेंट्स थे, जिसमें एज का कोई बाउंडेशन नहीं है। सबने इतने अच्छे से परफॉर्म किया। हमने सारे जजेस ने, मैडम ने, पूरी टीम ने बहुत अच्छे से एंजॉय किया। और इस एंजॉयमेंट को देख के तो हमें तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि हम बैठ के प्रोग्राम देखते ही रहें और ये प्रोग्राम ख़त्म ही ना हो, चलता ही रहे। सबका प्रोत्साहन बहुत अच्छा रहा, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा। हम चाहते हैं कि छत्तीसगढ़ में इस टाइप के प्रोग्राम्स का आयोजन हमेशा होता रहे। TGB MEDIA ने एक बहुत अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइजेशन किया है, जिसके वजह से सारे पार्टिसिपेंट्स को पार्टिसिपेट करने का मौका मिला, अभिनय दिखाने का सबको मौका मिला। और मैं चाहती हूँ कि ये अभिनय दिखाने का मौका आगे भी बढ़ते रहे, इंडिया लेवल तक जाए, उसके आगे भी जाए और हम इसी तरह कार्यरत रहें। Thank you so much. और TGB MEDIA एंड उनकी पूरी टीम को मैं धन्यवाद कहती हूँ कि मुझे यहाँ पर उन्होंने इनवाइट किया और ये प्रोग्राम रखा। Thank you so much.
TGB MEDIA की ओर से पुनः आपकी गरिमामय उपस्थिति के लिए हृदय से आभार। साथ ही साथ यह भावना कि आगे होने वाले आयोजनों में, जैसा कि बता दूं कि यह आयोजन जो है जिला स्तर पे, ब्लॉक स्तर पे होने की योजना है, तो आप लोगों का आशीर्वाद, प्रोत्साहन और सहयोग इसी तरह निरंतर मिलता रहे। इसी के साथ ही TGB MEDIA में सीनियर रिपोर्टर अमित भाई को भी खास धन्यवाद देना चाहूँगा कि वो इस आयोजन के प्रमुख सूत्रधार रहे। उनकी कड़ी मेहनत और जज्बे ने आयोजन के भव्य रूप स्वरूप प्रदान किया। TGB MEDIA प्रचारक गिरधर शर्मा जी और हमारे टीम के सोनवानी जी, सभी का एक सुंदर योगदान रहा और इसी तरह का योगदान और सहयोग और प्रोत्साहन मिलता रहेगा। इसी के साथ पुनः पुनः आप लोगों को बहुत बहुत आभार, हार्दिक धन्यवाद।
जी, मुझे पता चला कि अ, अमित कुमार जी जो हैं, जो TGB MEDIA के डायरेक्टर हैं, वो एक खुद ही कलाकार हैं और कला में इंटरेस्ट रखते हैं, इसलिए उन्होंने ये TGB MEDIA के थ्रू छत्तीसगढ़ गॉट टैलेंट का आयोजन रखा और किया। आज उसका ऑडिशन था और ये ऑडिशन जो है वो सिर्फ रायपुर शहर में ही नहीं बल्कि पूरे छत्तीसगढ़ में सभी ज़िले में ऑनलाइन के थ्रू भी और ख़ुद आकर भी आप अपना ऑडिशन दे सकते हैं। जो कि अमित जी जो हैं वो कला के क्षेत्र में रुचि रखते हैं, इसलिए उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम के बारे में सोचा और सारे छत्तीसगढ़ के बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, किसी भी को, इसमें एज का कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई भी व्यक्ति आके इसमें ऑडिशन दे सकता है, ऑनलाइन के थ्रू भी दे सकता है और विदाउट ऑनलाइन ऑफलाइन भी दे सकता है। तो कृपया आप TGB MEDIA से कांटेक्ट करें, उनके फ़ोन नंबर पे कांटेक्ट करें और बिल्कुल आप अपने टैलेंट का प्रदर्शन करें। Thank you so much.
LIC जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी।